नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dr Pream Medicine में। तो दोस्तों आइए आज हम बात करते हैं Tetmosol soap के बारे में। तो दोस्तों Tetmosol soap का क्या यूज़ है, क्या साइड इफेक्ट है, कैसे इसको यूज़ करना है, इसकी पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो के लास्ट तक बन रहे हैं। तो दोस्तों Tetmosol टी सोल सोप खुजली को रोकने वाली दवा है। इसका इस्तेमाल स्केबीज, खाज के लिए किया जाता है। ऐसी स्थितियाँ जिसमें छोटे कीड़े माइट्स आपकी त्वचा को संक्रमित करते हैं और बीमार बनाते हैं। यह घुन और उनके अंडे को मारकर काम करता है। तो दोस्तों अब बात करेंगे Tetmosol soap के फ़ायदे के बारे में। तो दोस्तों इसके बीज खाद माइट्स या घुन नामक छोटे छोटे कीटों से होने वाली एक स्थिति है। ये कीट अपनी त्वचा को प्रभावित करते हैं तथा इसमें जलन का कारण बनते हैं। टी सोल सोप एंटी पैरासाइट दवा है। यह माइट्स और उनके अंडों को पैरालाइज करके और मारकर काम करता है। इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से इसके बीज यानी कि खाज और इससे संबंधित त्वचा की समस्या जैसे खुजली, त्वचा में जलन, इन्फेक्शन, रेश, त्वचा के लाल होने का इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल सिर, स्कैल्प सहित पूरे शरीर के लिए किया जा सकता है। इस दवा से आपको माइट्स की वजह से खुजली, सूजन और लाल निशान से छुटकारा पाने में मदद मिलेगी। हालांकि मरे हुए माइट अभी भी आपको समय तक खुजली का अनुभव दे सकते हैं। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आप डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें। दोस्तों अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं तो आप डॉक्टर से सलाह जरूर लें। और दोस्तों इसका कुछ समान प्रकार का साइड इफेक्ट है जैसे एरिथेमेटस रेस, खुजली, रूखी त्वचा, पेरेस्थेसिया यानी कि झुनझुनी या चुभन जैसा महसूस होना। दोस्तों इसे अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इस्तेमाल करें या इस्तेमाल करने से पहले निर्देशों को देख लें। दोस्तों इसी प्रकार की मेडिसिन की जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे, हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और आपको किस प्रकार की मेडिसिन की जानकारी चाहिए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Love you all.